तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि MIUI 15 की बीटा टेस्टिंग जो है ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी है और काफ़ी सारे जो है डेवलपर जो है उसको इस टाइम पे टेस्ट कर रहे हैं। तो उसी तरीके से जो है MIUI 15 का Launcher जो है किस तरीके आपको देखने को मिलने वाला है, तो उसी के बारे में हम इसके अंदर बात करेंगे। साथ ही साथ जो है सिक्योरिटी का भी एक अपडेट जो है देखने को मिला है, उसके बारे में भी हम आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं, जिसको आप अपने Xiaomi, Redmi और Mi के फोन पे यूज कर सकते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, कोई ना कोई कमेंट जरूर कीजिएगा, कोई अपनी फेवरेट इमोजी ही नीचे पोस्ट कर दीजिएगा। इससे क्या है, थोड़ा सा यूट्यूब में जो है हमारा एल्गोरिथम थोड़ा ठीक होता है और हमें थोड़ी रैंकिंग अच्छी देखने को मिलती है। तो आप इतना सपोर्ट तो जरूर कर ही सकते हैं। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। तो अगर आप ध्यान से देख पा रहे होंगे, आपको जो हमारे status bar पर जो आइकन्स है वो काफी अलग से आपको देखने को मिल रहे हैं। इवन जो control center है वो भी काफी अलग से आपको देखने को मिल रहा है। और जो एनिमेशन जो आपको देखने को मिल रहे हैं आइकन्स के अंदर, आपको देख पा रहे होंगे ये आइकन्स में आपको काफी एनिमेटेड आइकन्स और काफी अलग किस्म का एक Wallpaper यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो ये सारी चीजें जो है आप भी अपने किसी भी Xiaomi phone में यूज कर सकते हैं। ये सारी की सारी चीजें फ्री हैं, सिर्फ आपको क्या करना है, नीचे कमेंट करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, एक थीम को डाउनलोड करना है जिसको आपने इंडियन स्टोर पे आपको देखने को मिल जाएगी। तो मैं बता देता हूँ कौन सी वो थीम है। तो जिस थीम के आइकन पैक हम यूज कर रहे हैं उसका नाम है एलिगेंट ओरिजिन ओएस, जिसके जो डेवलपर हैं वो है रॉबर्ट। तो क्या करना है, कस्टमाइज में जाकर आपको आइकन्स एंड सिस्टम्स को यहाँ पे अप्लाई कर देना है, जिसके बाद से जो है आपके status bar के आइकन्स जो है कुछ ऐसे हो जाएंगे और आपको कुछ इस तरीके के एनिमेशंस आइकन्स जो है अपने स्क्रीन पे यहाँ पे देखने को मिलेंगे। तो इस तरीके से जो है आप ये स्क्रीन के जो अपने आइकन्स हैं और ये status bar के जो आइकन्स हैं इनको चेंज कर सकते हैं। और क्लॉक के विजिट के लिए आपको डाउनलोड करनी है क्लाउड ओएक्स थीम। उसके बाद जो है आपने विजिट स्टोर पे जाएंगे, आपको एक ऐसी वहां पे विजिट जो है आपको देखने को मिलेगा जिसको आप अपनी होम स्क्रीन पे सेटअप करते हैं। और Wallpaper का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिसके बाद जो है आप इन तीन कॉम्बिनेशन के थ्रू कुछ इस तरीके का लुक जो है अपने किसी भी Xiaomi phone पे पा सकते हैं, चाहे वो Redmi का फोन हो, चाहे वो Xiaomi का फोन हो, चाहे वो पोको सीरीज का ही फोन हो। देखिए काफी एनिमेटेड विजिट्स जो है आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं और control center जो है वो भी आपको जो है एक अलग किस्म का ही यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। तो इस तरीके से जो है आप कुछ इस तरह का लुक जो है आप भी अपने Xiaomi के फोन पे पा सकते हैं। तो अब जो है Launcher के अंदर जो अपडेट दिया गया है उसके अंदर जो है आपको ये सर्च बार का तो ऑप्शन देखने को मिला ही है। माना यह जा रहा है कि MIUI 15 के अंदर जो है आपको यही Launcher जो है देखने को मिलने वाला है। जो जो चीजें अभी आपको इस Launcher में यहाँ पे देखने को मिली है वही आपको जो है MIUI 14 में आपको देखने को मिलेगी। जैसे ये सर्च का ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिलेगा आपको, ये स्पीड के ऑप्शन तो पहले भी थे, तो ये कुछ चेंजेस यहाँ पे किए गए हैं और कुछ छोटे मोटे चेंजेस भी आपको यहाँ पे जरूर देखने को मिलते हैं। बैकग्राउंड कलर में वही आपको डिफॉल्ट्स के आइकन्स वगैरह यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। बाकी जो अब ब्लर ऐप प्रीव्यूज के अंदर भी जो है काफी सारी एप्लीकेशन जो है पहले से यहाँ पे सिलेक्टेड होंगी, जैसे कैमरा, गैलरी वगैरह। तो काफी बड़ी लिस्ट भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। कुछ इस तरह का आपको यहाँ पे Launcher आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये सब चीजें जो है यहाँ पे चेंजेस इसके अंदर किए जा रहे हैं और फ्लोटिंग विंडोज के भी एनिमेशन वगैरह को काफी इंप्रूव यहाँ पे हद तक जो है अब यहाँ पे करने की कोशिश की जा रही है। तो ये जो चेंजेस हैं ये आपको जो है आगे चल के MIUI 15 के Launcher में देखने को मिलने वाले हैं। तो Launcher का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप उसको एक बार अपने फोन में इंस्टॉल करते हैं। हाँ, अगर उससे पहले अगर आप कोई ऐसा Launcher यूज कर रहे हैं जो अल्फा वर्जन पे था या बीटा वर्जन पे था, तो उसको एक बार अनइंस्टॉल कर लें, उसके बाद जो है इस Launcher को इंस्टॉल कर लेंगे, क्योंकि माना यह जा रहा है कि यही Launcher जो है आगे चल के जो MIUI 15 जो अभी आपको कुछ ही महीनों में मिलने वाला है चाइना के अंदर, इसी Launcher को उसके अंदर यूज किया जा रहा है। तो एक तरीके से काफी Stable Launcher है। एनिमेशन नो डाउट काफी स्मूथ हुए हैं, आप देख पा रहे हैं कहीं पे भी कोई लैग वगैरह यहाँ पे देखने को नहीं मिल रहा है। सारी चीज जो है परफेक्ट तरीके से काम करती हुई आपको इसके अंदर अभी मिल जाते हैं। तो ये तो होगी Launcher की बात कि आप Launcher को भी डाउनलोड कर सकते हैं। उसी तरीके से जो है सिक्योरिटी एप्लीकेशन को भी अब अपडेट कर दिया गया है, बट उसके अंदर यूआई के अंदर कोई ज़्यादा चेंजेस नहीं किया। अगर आप सोचें कि यूआई में काफ़ी चेंजेस किए, नहीं, इसको पहले से Stable किया गया क्योंकि पुराने कुछ बिल्ड्स में थोड़ी ये बैकग्राउंड में जो है काफ़ी बैटरी आपकी कंज्यूम करती और कहीं ना कहीं ये फोन की परफॉर्मेंस के ऊपर फर्क पड़ता था। तो आपको मैं रिकमेंड करूंगा कि आप इस एप्लीकेशन को जल्द से जल्द इंस्टॉल कर लें क्योंकि ये Stable वर्जन है और काफ़ी परफेक्ट तरीके से काम कर रहा है। इवन जो है बैटरी के अंदर कुछ फोन्स में आपको यहाँ पे ऑप्टिमाइज चार्जिंग का भी ऑप्शन देखने को मिलेगा, जिसको आपको इनेबल कर लेना चाहिए, जिससे थोड़ी आपकी बैटरी की परफॉर्मेंस और साथ ही साथ उसकी हेल्थ में भी काफी इंप्रूवमेंट होगी इस नए फीचर के जरिए। तो ये आपको सिक्योरिटी के एप्लीकेशन में आपको चीजें देखने को मिलती है। साथ ही साथ कुछ फोन्स के अंदर जो है आपको जो गेम बूस्टर होता है यानी कि गेम टर्बो, जब आप उसको ऑन करते हैं तो उसके अंदर भी कुछ नए चेंजेस जो है आपको वहां पे इस सिक्योरिटी एप्लीकेशन के थ्रू वहां पे देखने को मिलेंगे, जहां से आप इसके अंदर जो है सेटिंग्स में जाके जो है इसकी पिक्चर क्वालिटी, फ्रेम रेट्स वगैरह इन सबको यहाँ पे मैनेज कर सकते हैं, किस तरीके से आपको यूज करना है। तो ये चीजें जो है आपको यहाँ पे इसके अंदर आगे चल के देखने को मिल सकती है। कुछ फोन्स में भी देखने को मिल रही है, कुछ में नहीं देखने को मिल रही है। तो अगर आपके फोन्स में ये सारी चीजें काम करती हैं तो मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा कौन सा फोन आप यूज कर रहे थे और आपके फोन में क्या-क्या फीचर जो है सिक्योरिटी एप्लीकेशन के थ्रू देखने को मिले, आपको ऑप्टिमाइज चार्जिंग का ऑप्शन देखने को मिला है कि नहीं मिला है, और गेम टर्बो के अंदर ये जो आपको जो सेटिंग्स के जो नए ऑप्शन थे ये आपको देखने को मिले हैं कि नहीं मिले हैं। और मैं आपको एक चीज फिर से क्लियर करता हूँ, Launcher जो है सिर्फ ये Xiaomi के Mi और Redmi phones में ही काम करेगा, पोको के लिए काम नहीं करेगा, क्योंकि पोको के अंदर आपको पोको का Launcher देखने को मिलता है। माना यह जा रहा है पोको का भी एक नया अपडेट आने वाला है, तो उसके ऊपर भी जल्द से जल्द एक वीडियो आ जाएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल के नोटिफिकेशन आइकन को क्लिक करना मत भूलिएगा, ताकि टाइम टू टाइम आपको हमारे वीडियोस के अपडेट्स की नोटिफिकेशन मिलते रहें और कोई भी वीडियो जो है आप स्किप ना करें। तो उम्मीद करता हूं आपको आज का ये वीडियो पसंद आया होगा और साथ ही साथ मुझे जरूर बताइएगा कि आपको ये थीम कैसी लगी और आप और भी ऐसे थीम रिलेटेड वीडियो चाहते हैं या आप चाहते हैं कोई ऐसी थीम हम कवर करें जिसके बारे में आप जानते हैं और बाकी लोगों के साथ शेयर करना चाहते हैं, तो उसका नाम नीचे कमेंट सेक्शन में मेंशन जरूर कर दीजिएगा। तो उम्मीद करता हूं आपको आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर देगा, चैनल के सपोर्ट एंड मोटिवेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय बाय।